इनकम होती है तो बनता है ना, इनकम ही नहीं होगी तो इल्ले हो जाएगा ना। कैसे मतलब बजट बनाओगे कैसे, पैसा ही नहीं आ रहा है तो खर्चा करोगे कैसे? हेलो एवरीवन, मैं हूं jayesh rajgor और स्वागत है आप सभी का इस नए इंटरेस्टिंग यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों हम पढ़ रहे हैं class twelfth का economics new syllabus और ये है chapter number seven national income का एकदम महत्वपूर्ण वीडियो। जी हां, आखिरी वीडियो है ये इस चैप्टर का। हमने पूरी सीरीज तैयार कर दी है। ऊपर आई बटन में लिंक है, नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक है, आप जरूर वहां से सभी वीडियोस देख लीजिए। आठ से नौ वीडियो में पूरा चैप्टर खत्म खल्लास फिनिश हो जाएगा और आप पूरे आठ मार्क्स वसूल कर पाएंगे। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, काम का चैप्टर है, तो जरूर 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 इसको छोड़िएगा मत और सभी वीडियोस को बिंज वॉच कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, हमने अभी तक प्लेलिस्ट में आप देखेंगे तो सारे चैप्टर्स के वीडियोस बनाए हुए हैं। हमारे पिछले साल के वीडियोस भी आपको बहुत काम आएंगे, आपको वो भी आपकी पढ़ाई बूस्ट करने में मदद करेंगे। तो प्लेलिस्ट सेक्शन में जरूर जाइएगा, economics, O C M, S P, I T सभी के वीडियोस रेडी हैं, आपकी बहुत मदद होगी। साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कीजिए, नाम है Sky Education ऑफिशियल। यहां पर आपके लिए ढेर सारे पीडीएफ नोट्स आते रहेंगे, रेगुलर बेसिस पे I am P questions भी हम यहां पर देने वाले हैं, तो जरूर अपना प्यार बरकरार रखिए। नाम है Sky Education official Telegram channel का, and you can also download our app Sky Education from Play Store, जहां पर फ्री बैच इस साल का हमारा चल रहा है, superstar batch, batch code है सुपरस्टार तेईस, और उससे आप ये बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए आज की इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। ये वीडियो में हम सीखने वाले हैं Importance Of national income. जी हां, national income क्यों महत्वपूर्ण है वो जानने से पहले एक क्विक रिकैप, जैसा कि हर वीडियो में हमने किया है। ये क्विक रिकैप हमें समझाता है कि national income के किसी भी आंसर का इंट्रोडक्शन कैसा लिखने का, national income क्या है। तो modern economy is money economy. आजकल की मॉडर्न इकोनॉमी कैसी इकोनॉमी है? मनी इकोनॉमी है। और इस देश के अंदर दोस्तों national income को भी हम इन टर्म्स ऑफ मनी he express करते हैं। हमारी देश की इनकम लीटर में, किलो में या डजन में नहीं, ये भी करोड़ों में, मिलियंस में, ट्रिलियन डॉलर्स में ही एक्सप्रेस की जाती है। साथ ही साथ दोस्तों इन रियल टर्म्स क्या है national income, तो याद रखना है, in real terms national income is the flow of goods and services. Flow of goods and services. क्या flow of goods and services? Flow of goods and services याद रखिए produced in an economy during a year. यानी national income क्या है, तो भाई national income एक साल में कितने गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस हुए हैं आपके देश में, उसी का कच्चा चिट्ठा है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आज जो हमारा टॉपिक है वो टॉपिक है बड़ा ही सरल और आसान सा, इंपॉर्टेंस ऑफ national income. क्या महत्व है national income के कैलकुलेशन का, महत्व क्या है? कुल मिलाकर के छह पॉइंट का छोटा सा प्यारा सा नन्ना मुन्ना सा आंसर है। आंसर का नाम need F C, need F C, need F C, need F C. बहुत सिंपल है। एन से NATIONAL POLICIES, ई से ECONOMIC PLANNING, ई से ECONOMIC RESEARCH, डी से DISTRIBUTION OF INCOME और एफ सी में फॉर the economy और comparison of standard of living. तो कुल मिलाकर के छह पॉइंट्स नीड एफ सी लिख करके जरूर नोट डाउन कर लीजिएगा और लिख के प्रैक्टिस करेंगे तो ज्यादा लंबे समय तक याद रख पाएंगे। याद रखिए, आपको वापस पढ़ना है, वापस पढ़िए क्योंकि याद रखना है। सिंपल सा मंत्र है, remember to repeat, repeat to remember. चलिए बढ़ते हैं आगे, एक एक पॉइंट को बारीकी से समझ लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट क्या बोलता है? सबसे पहला पॉइंट बोलता है नेशनल पॉलिसी, देश की वेलफेयर की योजनाएं। देश की वेलफेयर की जो योजनाएं होती है ना, इन योजनाओं के जरिए आप देश का विकास, देश का सर्वांगीण विकास कर सकते हैं, ग्रोथ और डेवलपमेंट के कार्य कर सकते हैं। लेकिन नेशनल पॉलिसी बनाएगा कैसा? आपको पता तो होना चाहिए कि आपकी आमदनी कितनी है। national income इसीलिए जरूरी है, इंपॉर्टेंट है national income का कैलकुलेशन, ताकि आप नेशनल पॉलिसीज बना सकें अच्छे से, बड़े ही सुंदर और सटीक तरीके से आप योजनाओं को अमल कर सकें, इंप्लीमेंट कर सकें। अगर आपके घर में इनकम आती है तभी आप खर्चे कर पाते हैं। आप भी घर का बजट बनाते होंगे, आपके घर वाले भी बजट बनाते होंगे, तो ये जो बजट है वो बनता कैसे? इनकम होती है तो बनता है ना, इनकम ही नहीं होगी तो इल्ले हो जाएगा ना। कैसे मतलब बजट बनाओगे कैसे, पैसा ही नहीं आ रहा है तो खर्चा करोगे कैसे? और इसीलिए दोस्तों national income ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो पॉलिसीज फ्रेम करने में मदद करता है। जी हां, national income data forms the basis of national policies. क्या forms the basis of national policy, such as हमारे देश की एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी हो, इंडस्ट्रियल पॉलिसी हो, खेती बाड़ी से रिलेटेड एग्रीकल्चरल पॉलिसी हो, सभी पॉलिसीज national income के आधार पर ही बनती हैं। These figures enable us to know the direction in which industrial output, investment and saving etcetera change. National income also helps to generate economic models like growth model, investment model. Thus, proper measures can be adopted to bring the economy on the right path. यानी देश को सही दिशा दिखानी है तो national income का कैलकुलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। उम्मीद करता हूं पहला पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। यहां पर पॉलिसीज को याद रखिए और पॉलिसीज को फ्रेम करना महत्वपूर्ण है, इसीलिए national income बहुत इंपॉर्टेंट है। बढ़ते हैं आगे दोस्तों, नीड एफ सी के अंदर अगले दो पॉइंट्स ई से निकल करके आते हैं। ECONOMIC PLANNING, बिना प्लानिंग के तो कोई चीज नहीं चल सकती। प्लानिंग बहुत जरूरी होती है ताकि आप रिसोर्सेज को अच्छे से यूज कर पाएं। Planning includes data related to country's gross income, country का ओवरऑल इनकम कितना है, आउटपुट यानी कि प्रोडक्शन कितना है, सेविंग कितनी है, इन्वेस्टमेंट देश कितना कर रहा है और कंजम्पशन देश में कितना हो रहा है। ये सारी चीजों का डेटा आपको ECONOMIC PLANNING करने में मदद करता है, which can be obtained from different sources. तो इस प्रकार से प्लानिंग बहुत जरूरी है और प्लानिंग आपको डेटा से ही करने पॉसिबल हो पाएगी। अगर national income का डेटा ही नहीं है तो आप ECONOMIC PLANNING नहीं कर पाएंगे, आपको समझ नहीं आएगा गांव का विकास कितना हो रहा है, शहरों का विकास कितना हो रहा है, किस तरह से आगे बढ़ना है। बात करें दोस्तों अगले ई से, तो ई से पॉइंट आता है ECONOMIC RESEARCH. आहा, ECONOMIC RESEARCH की बात करें तो अगर जो आपके इकोनॉमिस्ट हैं ये फ्यूचर प्रेडिक्शंस करना चाहते हैं, फर्दर ग्रोथ और डेवलपमेंट के बारे में सोचना चाहते हैं कि अभी पॉपुलेशन इतना है तो आगे जाके और बढ़ेगा, हो सकता है हमें और सुविधाएं और घर और बिजली और पानी का उत्पादन करना पड़े, कहीं ना कहीं फ्यूचरिस्टिक सोच करने के लिए रिसर्च करना जरूरी है। रिसर्च के लिए भी पैसा जरूरी है। अगर इनकम का सोर्स ही नहीं पता होगा, national income कितना है यही नहीं पता होगा, तो भाई रिसर्च कैसे करोगे?
समझ रहे हो? And that is why my dear students, economic research करने के लिए भी national income इंपॉर्टेंट है। National income data are also used by research scholars of economics. They make use of various data of countries' input, output, income, savings, consumption, investment, employment, et cetera, which are obtained from social accounts. यानी अलग अलग सामाजिक तथ्यों के जो डेटा है उनको कलेक्ट करके ही ये अलग अलग रिसर्च में काम आ सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं ECONOMIC PLANNING और ECONOMIC RESEARCH आप समझे होंगे। नीड के अंदर डी से आता है DISTRIBUTION OF INCOME, क्या बंटवारा, कितना बंटवारा होता है ये समझना जरूरी है। National income statistics enables us to know about the distribution of income in the country from the data related to wages, rent, interest and profits. यानी डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता है फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन का। ये जो लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर है ना, ये फुकट में काम थोड़ी करते हैं, इनको पैसा मिलता है, इनको वेजेस मिलते हैं लेबर को, लैंड को रेंट मिलता है, कैपिटल के बदले में ब्याज मिलता है, एंटरप्रेन्योर को प्रॉफिट मिलता है। ये कितना मिलना चाहिए, किसके साथ कोई अनइक्वल ट्रीटमेंट तो नहीं हो रहा, ये भी बहुत जरूरी है। We understand the disparities, differences in incomes of different sections of the society. इसी से दोस्तों आसानी से तय हो पाता है कि भाई national income कितना महत्वपूर्ण है। दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण है ताकि हम ये सारे फैसले जो हैं, ये जो डिस्ट्रीब्यूशन के फैसले हैं वो आसानी से ले पाएं। उम्मीद करता हूं दोस्तों नीड एफसी का नीड आपको समझ में आ गया होगा। हम एक एक पॉइंट के जरिए ही समझने की कोशिश करते हैं कि किस तरह से national income का डेटा जो है बहुत ज्यादा हेल्पफुल होता है। एफसी के अंदर F for for the economy, हाँ बहुत जरूरी है। आखिरकार macro economics concept ही है। National income is a macro economic concept and that is why it is important for the economy itself. Economy किस दिशा में आगे बढ़ेगी, इकोनॉमी कितने डॉलर की है, कितने मिलियन डॉलर्स की है, कितने ट्रिलियन डॉलर्स की है, कितना ग्रोथ कर रही है, हमारा देश किस दिशा में जा रहा है, ये समझने के लिए national income इंपॉर्टेंट है। National income data are important for the economy of a country. In present times, the national income data are regarded as accounts of the economy, which are known as social accounts. It tells us how the aggregates of nations' income, output and product result from the income of different individuals, products of industries and transaction of international trade. यानी आ, हमें ये समझाते हैं सोशल अकाउंट्स के माध्यम से, सामाजिक तथ्यों के माध्यम से दैट आ, कितना एग्रीगेट है नेशन का इनकम, टोटल इनकम देश का कितना है, आउटपुट यानी प्रोडक्शन कितना है, प्रोडक्ट का रिजल्ट जो आता है इनकम का अलग अलग इंडिविजुअल्स का वो कितना है, प्रोडक्ट ऑफ इंडस्ट्रीज और उनके ट्रांजैक्शन जो विदेशों में व्यापार करते हैं इंपोर्ट एक्सपोर्ट वो कितने हैं। national income से सब कुछ क्लियर हो ही जाता है। हमने इनकम मेथड और एक्सपेंडिचर मेथड में भी यही देखा है कि हमें अलग अलग फॉर्मूलाज के जरिए समझ में आ जाता है कि यार कौन से सेक्टर से कितनी इनकम आ रही है। तो वो चीजें हमें जान करके इकोनॉमी के बारे में और ज्यादा क्लैरिटी और ट्रांसपेरेंसी मिल जाती है। आखिरी पॉइंट की बात करूं तो सी से आता है comparison of standard of living. Yes, अमेरिका का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग क्या है, इंडिया का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग क्या है, दुबई का क्या है, इंडिया का क्या है। कहीं ना कहीं जब आपको तुलना करनी होती है तो भी national income के आंकड़े लगते हैं। इस कंपैरिजन से आप परख सकते हैं, पहचान सकते हैं, जान सकते हैं कि एक्चुअली में स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग किसके मुकाबले आपका कैसा है। इससे आप हेल्दी कंपटीशन कर सकते हैं, इससे आप और कितना ग्रो करना है ये समझ सकते हैं, कौन सी सही दिशा है आपके लिए, कैसे आगे बढ़ना है ये भी तय कर सकते हैं। That is why national income का डेटा बहुत जरूरी है। पूरे आंसर में हमने यही पढ़ा है why it is important. तो नीड एफ सी के माध्यम से अभी अभी हमने पढ़ लिया कि यार स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग का कंपैरिजन करने के लिए भी national income का डेटा बहुत जरूरी है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों पूरे छह के छह पॉइंट्स आपको समझ में आए होंगे। लिख करके जरूर प्रैक्टिस कीजिएगा। नीड एफ सी में एन से NATIONAL POLICIES, ई से ECONOMIC PLANNING और ECONOMIC RESEARCH, डी से DISTRIBUTION OF INCOME और एफ सी में for the economy and C से comparison of standard of living. उम्मीद करता हूं जरूर आपने चीजों को नोट डाउन किया होगा। हम ऐसे ही वीडियोस ऐसे ही वीडियोस लगातार आपके लिए लेकर आते रहेंगे। आप अपना प्यार बरकरार रखिए। कोई भी डाउट हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे मिल जाऊंगा, मेरा आईडी है राजगोर जयेश वी. जरूर यहां पर आप डी एम करके अपने डाउट्स जो हैं वो पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा सभी के डाउट्स को सॉल्व करने की। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में लिंक है हमारे Sky Education ऐप की, जहां से आप सुपरस्टार बैच फ्री वाला बैच जो है हमारा वो ज्वाइन कर सकते हैं। और इस बैच का कोड है सुपरस्टार ट्वेंटी थ्री। जी हाँ, सुपरस्टार ट्वेंटी थ्री। इस बैच के अंदर आपको ढेर सारे वीडियो नोटिफिकेशंस मिलेंगे और ढेर सारे पी डी एफ नोट्स वगैरह, I am P वगैरह मिलता रहेगा। तो इस बैच को जरूर ज्वाइन कीजिएगा अलग अलग नोटिफिकेशंस और अपडेटेड रहने के लिए। हम मिलेंगे फिर एक बार कुछ और वीडियोस के साथ, तब तक के लिए do like, share and subscribe.